दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज एक बेहद खास टॉपिक लेकर आया हूं, एक विशेष वीडियो होने वाली है ये। कुछ ज्योतिषीय योग बताऊंगा आपको, कुछ ऐसे योग जो आपके अंदर, आपके पार्टनर के अंदर, आपके पार्टनर की कुंडली में, आपकी कुंडली में हो सकते हैं। और ये योग बहुत विशेष होते हैं, बहुत ज़्यादा ही खतरनाक होते हैं। ये योग आपकी लव लाइफ को तबाह कर देते हैं, आपकी लव लाइफ में आपको कभी भी संतुष्ट नहीं होने देते हैं। ये वो योग हैं जिनकी वजह से अधिकतर लोगों के ब्रेकअप हो जाते हैं। वैसे आपको थंबनेल पर आपको समझ में आया होगा किस टॉपिक पर मैं बात करूंगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग होते हैं ना कि overthinking बहुत ज़्यादा होती है, छोटी सी बात को पकड़ लेंगे। आपके अंदर भी हो सकती है आदत, आपके पार्टनर के अंदर भी हो सकती है। अगर ये आदतें हैं तो वो योग भी होंगे। ऐसे योग जिनकी कुंडली में होते हैं, जो मैं आपको बताऊंगा, वो बहुत ज़्यादा ओवर माइंडेड, बहुत ज़्यादा overthinking, उनके अंदर कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। दिमाग में आपके प्रति कुछ ना कुछ पुरानी बातें ही ज़्यादा चलती हैं। आपने कुछ भी बोल दिया, उस बात में बाल में खाल निकालना, बाल की खाल निकालना, ऐसी चीज़ें ये करते हैं। बहुत ज़्यादा ये लोग गहराई से हर चीज़ में जाना चाहते हैं। प्यार भी गहरा करते हैं, निश्चित रूप से इनका प्यार भी बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए ऐसा करते हैं, इसीलिए इन्हें प्यार में संतुष्टि नहीं मिलती है। बहुत ज़्यादा आपने कोई भी एक बात बोल दी, उस छोटी सी बात को पकड़ करके बैठ जाएंगे, ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों नहीं किया, ऐसी बातें करेंगे। और ये योग बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं जब आपको ऐसा पार्टनर मिल जाता है या आपके अंदर ऐसे होते हैं, तो वो योग क्या करते हैं, आपके पार्टनर पर बार-बार आपको शक करने पर मजबूर करते हैं। बार-बार आप पार्टनर को टॉर्चर करने लगते हैं, तो पार्टनर आपसे हट जाता है, पूरी तरह से परेशान हो जाता है और वो आपको छोड़ने की सोचने लगता है। ये होता सिर्फ इसलिए है क्योंकि आप प्यार बहुत गहराई से करते हैं, तो आप चीज़ों को भी बहुत गहराई से, बहुत बारीकी से जानना चाहते हैं। एक तरह से आप बार-बार एक ही बात को, अगर उन्होंने एक बात बोली तो उस एक बात के आप अनेकानेक अर्थ निकालते हैं, बहुत सारी बातें आप सोचने लगते हैं, उन्होंने यही क्यों बोला, ये क्यों नहीं बोला, ऐसी बातें भी आने लगती हैं। आपके पार्टनर के भी मन में आती होंगी, आपके मन में आती होंगी, तो ये योग होंगे। अब ये योग तो आपको बताते हैं क्या योग हैं ये, और अगर ऐसे योग आपकी कुंडली में या आपके पार्टनर की कुंडली में है तो उसे ये वीडियो भेज दीजिए। और जो उपाय मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, आपके अंदर है या आपके पार्टनर के अंदर, उपाय करिएगा तभी आपका रिश्ता बच पाएगा। बचाना दोनों लोग चाहते हैं, चलाना दोनों लोग चाहते हैं, लेकिन ये प्रॉब्लम बन जाती है जब आप एक छोटी सी बात का बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बतंगर बना देते हैं, बहुत ज़्यादा उस छोटी सी बात पे इतना ज़्यादा रिसर्च सी कर देते हैं, पूरी तरह से गहराई में उतर जाते हैं और उससे छोटी सी बात को बहुत बड़ी प्रॉब्लम बना देते हैं। क्या योग है? ये योग हैं मंगल से, खासकर मंगल और राहु और केतु से बनने वाले योग। राहु के तो योग जो होते हैं वो थोड़े से अलग होते हैं, मतलब उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी केतु और मंगल के बनने वाले योगों के बारे में बता देते हैं। ये केतु और मंगल के द्वारा बनते हैं और अष्टमेश के द्वारा बनते हैं ये योग। अगर आपकी कुंडली में है, आपके पार्टनर की कुंडली में, देखिए और फिर इसे देखने के बाद में उपाय भी कीजिएगा, उपाय भी बताते हैं। सबसे पहला जो योग है वो अष्टम भाव में अष्टमेश अगर विराजमान हो, अष्टमेश अष्टम में विराजमान हो और उस पर मंगल की या केतु की दृष्टि हो, एक योग हो गया। दूसरा, अगर मंगल अष्टमेश हो, दूसरा योग हो गया। अगर केतु की दृष्टि अष्टम भाव पर हो, मंगल की दृष्टि चौथी, आठवीं या सातवीं दृष्टि, मंगल की तीनों दृष्टियों में से कौन सी भी दृष्टि, कोई सी भी दृष्टि आठवें भाव पर हो, तब, या मंगल की चौथी दृष्टि द्वादश भाव पर भी पड़ जाए और केतु की अष्टम भाव पर पड़े, और विशेष रूप से मंगल और केतु की युति, या ये योग देखते जाइए, ये योग हैं, या फिर मंगल वृश्चिक राशि या मेष राशि में विराजमान है, यानी अपनी स्वराशि का है, या फिर अपनी उच्च राशि मकर राशि में विराजमान है, या फिर अपनी नीच राशि कर्क राशि में विराजमान है, तब भी ये योग होते हैं। कर्क राशि वाला तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, बहुत ज़्यादा ही खतरनाक होता है, उसके बारे में हम अलग से वीडियो बताएंगे। उसमें तो मतलब एक दूसरे को बर्बाद ही कर देते हैं बहुत, उसमें कुछ और भी चेंजेस हैं तो आपको हम आगे चल करके एक वीडियो अलग से बनाएंगे, इसके बारे में बताएंगे आपको। लेकिन ये योग होते हैं विशेष रूप से, और इसी में परेशानी बनती है जब आपके पार्टनर छोटी सी बात को बहुत ज़्यादा दिमाग में रख लेते हैं और वो चलती ही रहती है। कुछ बातें इनके माइंड में से निकलती ही नहीं है, और अगर निकालना चाहते हैं, सबसे पहला उपाय तो ये है कि आप अपने पार्टनर को भरपूर प्यार दीजिए, उसे मौका ही मत दीजिए कि वो किसी भी प्रकार से कुछ भी ऐसा सोच पाए। अगर आप दोनों लोग ही ऐसे हैं तब इस दोष का जो योग है, जो एक दोष है, उसका अपने आप ही समाधान हो जाता है, अपने आप ही वो कट जाता है। अगर आप दोनों लोग ही ऐसे हैं तो ये रिश्ता कहीं ना कहीं चल जाएगा, क्योंकि दोनों लोग ही ऐसे हैं तो एक दूसरे को उस तरीके से समझ पाएंगे। ज़्यादातर ये प्रॉब्लम मांगलिक लोगों में भी होती हैं। अगर आप मांगलिक हैं तब भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। अब उपाय के ऊपर चलते हैं, उपाय के लिए चलते हैं। उपाय क्या करना है? उपाय में आपको सबसे ज़्यादा मेडिटेशन करना है, गणेश जी की पूजा करनी है और गणेश जी को दूर्वा रोज चढ़ाना है। बुधवार के दिन ओम गंगणपतये नमः या ओम सिद्धि विनायकाय नमो नमः, इस मंत्र का जप करिए। या विशेष रूप से अगर आप इनमें से कोई उपाय नहीं कर सकते हैं तो शानदार आपके लिए यही रहेगा कि आप हर बुधवार के दिन एक पान का पत्ता, उसमें एक लौंग लगा करके गणेश जी पे चढ़ाइए। बस आपके लिए उपाय शानदार है। इनमें से कोई भी उपाय कर लीजिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है और आपकी ये प्रॉब्लम समाप्त तो होने वाली है। दोस्तों, यह थी वीडियो, ये बेहद खास वीडियो है और अपने दोस्तों को जो भी ऐसे हैं जो अपने relationship में ऐसे परेशान हैं या आपके बॉयफ्रेंड, आपकी गर्लफ्रेंड या आपके मैरिड लाइफ में भी ऐसी परेशानी बन चुकी हैं, तो आप उन्हें शेयर कीजिए और उपाय उन्हें खुद अगर लगेगा तो वो करेंगे, आप उन्हें फोर्स मत कीजिएगा, क्योंकि उपाय जो हैं वो अपने आप किए जाने वाले, अपने विश्वास और श्रद्धा से किए जाने वाली चीज़ें हैं। कोई किसी की ज़बरदस्ती से कोई कराए तो वो फल बिल्कुल नहीं देते हैं। तो आप कीजिएगा। आज इस मक्खी ने भी बहुत ज़्यादा परेशान कर लिया है। अभी राशिफल शूट कर रहे थे उसमें भी ये बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई, क्योंकि अभी बरसात चल रही है तो ये परेशानी हो ही जाएगी। अभी बरसात में हो ही जाती है कुछ प्रॉब्लम ऐसी मक्खियों की ज़्यादा हो जाती है। तो एक दो मक्खी यहाँ पर हैं जो मुझे परेशान कर रही हैं। दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। उसके साथ साथ दोस्तों Instagram और Facebook पेज पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।